क्या आप Uttar Pradesh कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं? अगर हाँ तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा कि हम बात कर रहे थे इस बुक के बारे में, लूसेंट Uttar Pradesh सामान्य ज्ञान बुक। I think इस बुक का नाम आपने सुना होगा और कुछ स्टूडेंट के पास में ये बुक होगी भी। अगर ये बुक आपके पास में है, इससे प्रीवियस चैप्टर 1 से लेकर के 7 सभी चैप्टर हमने इस चैनल पर अपलोड कर दिए हैं और इस बुक में आपको कितना पढ़ना है वो सभी हमने हाईलाइट कर रखा है। एक एक पेजेस को तरीके से स्कैन करके उसको हाईलाइट करके आपको समझाया जा रहा है। और Uttar Pradesh से संबंधित कोई भी जानकारी अगर वो आपके एग्ज़ाम में आपसे पूछेगा, डैम श्योर कि आप उसका सही जवाब देंगे। लेकिन किंतु परंतु अगर आप रिवीजन करेंगे तो। अब मैं आगे बात करता हूं आपसे कि इस वीडियो को देखते समय एक छोटी सी कंडीशंस मैं आप सभी के ऊपर अप्लाई करता हूं, जैसे कि मैंने लूसेंट सामान्य ज्ञान बुक में करा था, जो नीले कलर की बुक जो आपके पास में है, जी हाँ, उसके भी हमने कंप्लीट वीडियो बना करके इस चैनल पर आपको दे रखे हैं। अगर आपको लगता है कि वो बुक किस तरह से पढ़ी जाए तो उस बुक के बारे में भी इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो हैं। वो बुक पूरी कंप्लीट हो चुकी है, एक एक पेज तरीके से आपको समझाया गया है। तो इस बुक को भी आप उसी पैटर्न के आधार पर अपने सामने रखेंगे, किस तरह से हाईलाइट करना है वो सब मैंने आपको उन सभी वीडियो में आपको समझा रखा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो विदाउट एनी डिले। इसमें आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मृदा संसाधन के बारे में। यह है इसका चैप्टर 8। एक्चुअली मिट्टी होती क्या है? मिट्टी होती है भूपृष्ठ की सबसे ऊपरी परत को हम बोलते हैं, जिसमें आपके पेड़ पौधे पनपते हैं, उगते हैं। तो वो जो लेयर होती है ना, वो लेयर मिट्टी की बनी होती है, ठीक है, उसको बोलते हैं मृदा। अब हम बात करते हैं कि मृदा के मुख्य कितने घटक होते हैं। एग्जाम में आपसे यही पूछेगा कि कितने घटक होते हैं। तो मृदा के मुख्यतः कितने होते हैं? 4 घटक होते हैं, ये आप याद रखना। और ये है खनिज, जैव पदार्थ, जल तथा वायु। मृदा का निर्माण एक जटिल प्रक्रिया से है जिसमें प्राकृतिक पर्यावरण का प्रत्येक तत्व अपना योग देता है, मतलब अपना योगदान देता है। और मृदा वैज्ञानिक इसे बोलते हैं क्या? मृदा जनन।
पेडोजीनिसाइज, इसको बोलते हैं मृदा जनन। तो आपके सामने आपको एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ये मिला कि मृदा के कुल घटक कितने होते हैं, वो होते हैं 4, खनिज, जैव पदार्थ, जल तथा वायु। अब देखिए इस चूर्ण में, चूर्ण मतलब मिट्टी क्या होती है, मिट्टी एक पाउडर के समान होती है, पाउडर क्या होता है, चूर्ण टाइप का, ठीक है। इस चूर्ण में वनस्पति तथा जीव जंतुओं के सड़े गले अंश भी सम्मिलित हो जाते हैं, जिसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं ह्यूमस, ठीक है। इसको हम बोलते हैं क्या बोलते हैं, ह्यूमस या होम्स। बस इस बुक में आप इसी तरह से हाईलाइट करना, यही इंपॉर्टेंट कीवर्ड थे जो आपके एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि ह्यूमस किसको कहते हैं, मृदा जनन क्या होता है, 4 घटक कौन कौन से होते हैं, उनका नाम बताइए। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, उनकी प्राचीन काल में मृदा के दो मुख्य उप विभागों थे क्रमशः, एक तो था आपका उर्वर, सेकंड था आपका उसर। तो याद रखना प्राचीन काल में मृदा को दो उपभागों में बांटा गया था। पहले नंबर जो था, जो मिट्टी उपजाऊ होती थी उसको बोलते थे उर्वर, और जो उपजाऊ नहीं होती थी उसको बोलते थे उसर। याद रहेगा? बिल्कुल रहेगा। छोटी छोटी चीज़ें हैं बस, केवल एग्जाम में आपसे यही पूछने वाला है वो। आगे बात करते हैं, 1956 में स्थापित भारत के मृदा सर्वेक्षण विभाग ने दामोदर घाटी जैसे कुछ चुने हुए क्षेत्रों में मृदाओं के व्यापक अध्ययन किए। क्वेश्चन नंबर 1, मृदा सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब हुई? तो ये हुई आपकी 1956। सेकंड क्वेश्चन, कौन सी घाटी पर इन्होंने अपना व्यापक अध्ययन करा? तो वो थी दामोदर घाटी। आगे बढ़े, बिल्कुल जी आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। देखिए बाकी ये चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। हाँ, इसमें आप ये चीज़ दे सकते हैं कि Uttar Pradesh को 3 भौतिक विभागों में बांटा गया है, जिसका एक आधार मृदा की बनावट भी होता है। अगर Uttar Pradesh, अगर आप पूरा मैप देखेंगे, रियल में जो Uttar Pradesh बना हुआ है उसको टोटल मिलाकर के 3 भागों में बांटा गया है, जिसमें से एक उसका आधार है मिट्टी। मिट्टी के आधार पर ही आपका Uttar Pradesh आज के टाइम पे इतना फेमस हुआ है, इतना विख्यात हुआ है, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी चीज़ें उपजाऊ हैं। आज भी वहाँ की भूमि काफ़ी धन धान्य है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे फिलहाल। अब देखिए जो भाग है उसमें इम्पोर्टेंट कौन कौन सी चीज़ें हैं। एक होता है आपका तराई क्षेत्र की मृदा, इसके बारे में आप किससे एग्जाम में कई बार पूछ लेता है। और इस वीडियो के अंत में मैं आपसे कुछ वस्तुनिष्ठ क्वेश्चंस भी आपके सामने होंगे जिसको आप सॉल्व करना, और वो सभी क्वेश्चंस आपके किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। अभी मजा आएगा आपको, चिंता मत करो, ठीक है। अब देखो तराई क्षेत्र की मृदा किस प्रकार की होती है हमको पता होना चाहिए। तराई क्षेत्र की मृदा का निर्माण होता है हिमालय से निकलने वाली नदियों द्वारा लाए गए महीन कणों के निक्षेपण से। तो जो ये मिट्टी बनती है, ये मिट्टी बनती है कि नदियों के द्वारा जो अपने साथ में बहा करके ये पतली पतली बारीक बारीक मिट्टी लेके आती है ना, उससे। अब क्या होता है, इस मृदा का विस्तार Uttar Pradesh में भाबर क्षेत्र के समानांतर दक्षिण में एक पट्टी के रूप में पूर्व दिशा में है। तो आपको देखिए क्या क्या याद करना है यहाँ पर।
दक्षिण में एक पट्टी के रूप में पूर्व पश्चिम दिशा में इसका विस्तार है तराई क्षेत्र की मृदा का। तो एग्जाम में ये लोकेशन सबसे पूछ लेता है जहाँ पर क्या होता है, महीन कंकड़, रेत, चिकनी मिट्टी तथा छोटे छोटे पत्थर मिलते हैं। इस क्षेत्र की मृदा समतल भी होती है, दलदली भी होती है, नम भी होती है और चूने की प्रधानता के कारण यह मृदा गन्ने की कृषि के लिए अति उपयुक्त होती है। तो कौन सा क्षेत्र गन्ने के लिए काफ़ी उपयुक्त माना जाता है? तो ये तराई क्षेत्र की मृदा। आगे हम बात करते हैं, देखिए मध्य के मैदानी क्षेत्र की मृदा। देखिए उत्तर प्रदेश के इस विशाल मैदानी भाग की मृदा का निर्माण प्लीस्टोसीन युग से आज तक गंगा एवं इसकी सहायक नदियों द्वारा लाए गए निक्षेपों के जमाव से हुआ। इस क्षेत्र की मृदा को भी कई वर्गों में विभाजित किया गया है। अब इसी का एक भाग है आपका जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी क्या होती है उसके बारे में आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। अगर मैं एक एक लाइन आपको पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और काफ़ी चीज़ें कवर नहीं हो पाएगी। केवल हम डिस्कस कर रहे हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट पर, जो इस बुक में से आपको याद करना ही करना है। या तो अभी आप नोट्स बना लीजिए, बुक मार्केट से परचेज मत करिए। अगर मार्केट में भी अवेलेबल नहीं हो तो आप इस बुक को ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। इस बुक का लिंक मैं दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे क्लिक करिए, डायरेक्ट ऑनलाइन बुक को परचेज करिए। उसके बाद में ये वीडियो देखिए, मेरी बात को समझिए, तब देखना आपको ये बुक कितनी जल्दी याद हो जाएगी। अब देखिए यह क्या होती है, यह अकटिबंधीय मृदा है और स्थानीय स्तर पर उत्तर प्रदेश में जलोढ़ मृदा को कद्दारी या भात मृदा भी कहा जाता है। जलोढ़ मृदा का रंग सामान्यतः क्या होता है, धूसर, हल्का भूरा या पीलापन होता है। संगठन की दृष्टि से ये सैल, दोमट वे सिल्ट से मृत्तिका युक्त होती है। इसमें फास्फोरस, चूना तथा पोटास पर्याप्त होता है, जबकि नाइट्रोजन व जीवाश्म पदार्थ की कमी होती है। काफ़ी गहराई वाली यह मृदा अपनी उर्वरा शक्ति के लिए फेमस है। अब देखिए उत्तर प्रदेश में बालू प्रधान जलोढ़ मृदा को क्या कहते हैं, तो ये आप याद रखिएगा, इसको बोलते हैं दियारा भूमि। यह मक्का की कृषि के लिए काफ़ी फेमस होती है। तो किस प्रकार की भूमि पर मक्का की खेती की जाती है, क्वेश्चन एग्जाम में यहाँ पर ये पूछता है आपसे कई बार। तो ये है आपका जलोढ़ मृदा, मतलब बालू प्रधान। बांगर मृदा पुरानी मिट्टी होती है <coughs> सॉरी, और जो गंगा के मैदान के ऊपरी भाग में नदियों के उन मध्यवर्ती भागों में मिलती है जहां सामान्यतः बाढ़ का पानी नहीं पहुंच पाता।
मृदा को उपहार मृदा, दोमट, मटियार दोमट या मटियार बलुई दोमट आदि नामों से भी जाना जाता है। इस मृदा की सतह के नीचे चूने की गांठें मिलती हैं जिन्हें कंकर कहते हैं। मृदाओं में नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होती जा रही है। खादर मृदा, नवीन जलोढ़ मृदा को खादर या कच्छारी मृदा कहते हैं। इसमें सिल्ट एवं मृत्तिका अधिक मिलती है। इस मृदा में चूना, पोटास, मैग्नीशियम, होमोस की प्रधानता पाई जाती है। लवणीय तथा क्षारीय मृदा, Uttar Pradesh के कितने भागों में ये मृदा पाई जाती है? तो ये आपका 10% भाग। मरुस्थलीय मृदा क्या होती है? यह मुख्यतः बलुई मृदा है जिसमें लोहा एवं फास्फोरस पर्याप्त मात्रा में होता है, लेकिन नाइट्रोजन एवं जीवांश की कमी होती है। भूड़ मृदा प्लीस्टोसीन युग में हल्की दोमट वे बलुई मिट्टी से निर्मित 10 से 20 फुट ऊंचे ऊंचे टीले पाए जाते हैं, जिसे बोलते हैं भूड़ मृदा। काली मिट्टी, काली मिट्टी को का अन्य नाम क्या है? एग्जाम में आपसे ये कई बार पूछता है, तो वो है आपका रेगुर मिट्टी। बस इसमें कौन सी खेती होती है? इसमें होती है कपास की खेती। Uttar Pradesh के स्थानीय भाषा में काली मृदा को बोलते हैं केरल या कपास मृदा। ठीक है, Uttar Pradesh में काली मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? तो ये ऑप्शन देगा, या तो देगा आपका केरल या देगा आपका कपास मृदा। तो ये कीवर्ड है काफ़ी इंपॉर्टेंट जो आपको बता रहा हूँ, ठीक है, प्लीज़ इसको ध्यान से देखना भी। आगे देखिए, हम डायरेक्ट बात करते हैं कि दक्षिण के पहाड़ी पठारी भाग की मृदा प्री कैम्ब्रियन युग की चट्टानों का बाहुल्य है, मतलब उससे निर्मित हुई है। इन्हीं चट्टानों से निर्मित इस क्षेत्र की मृदा को बोलते हैं बुंदेलखंडीय मृदा। लाल मिट्टी, यह मृदा ग्रेनाइट, नीस वे नीस शैलों के विखंडन से स्वयं मतलब अपने आप भी विकसित हुई है। लाल लोमी मृदाएं मृत्तिका युक्त जलव्रत ठेला नुमा संरचना वाली होती है। इस मिट्टी का रंग क्या होता है? लाल या पीला। यहाँ पे हम बात करते हैं कि इस मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा जीवांश की गठन वाली अम्लीय तथा कम जीवाश्म वाले तत्व पाए जाते हैं। इन मिट्टी में मोटे अनाज, दलहन एवं तिलहन की कृषि होती है। परवा मृदा, परवा मृदा में कुछ खास बात नहीं थी इसलिए मैंने उसको हाईलाइट नहीं करा है। फिर हम बात करते हैं मांड। मांड में क्या होता है? देखिए 60% सिलिकेट होता है, 15% आयरन होता है, 25% एल्यूमिनियम की मात्रा होती है। देखिए ये आपका यूपी पुलिस के एग्जाम में ये क्वेश्चन तो नहीं पूछेगा, लेकिन ये यूपीपीएससी प्रीलिम्स पेपर 1 में जो जीएस पेपर 1 का जो एग्जाम होता है वहाँ पर ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो ये बुक तो आपको पढ़नी पड़ेगी किसी भी कीमत पर, अगर आप यूपी की तैयारी कर रहे हैं तो या तो खुद पढ़िए या वीडियो के माध्यम से पढ़िए, हंसकर पढ़िए, रोकर पढ़िए।
करो या मरो की नीति अपनाओ या फिर लापरवाही की नीति अपनाओ, जिस पर आपको विश्वास है वो नीति अपनाओ। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी अगर आप मन लगा करके, दिमाग 100% लगा करके, जी जान एक करके 10 महीने की तैयारी करते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो आपका सिलेक्शन पक्का है यूपी का, कोई भी एग्जाम क्यों ना हो। इसलिए टाइम है, समय पर पढ़ लो। अब हम बात करते हैं, देखिए जल द्वारा मृदा मतलब मिट्टी के ऊपरी परत अपरदन करना परत या फलक अपरदन कहलाता है। तो परत या फलक अपरदन किसको बोलते हैं, क्वेश्चन एग्जाम में यह पूछ लेता है। आपको 4 ऑप्शन देगा जिसमें देगा जल द्वारा मिट्टी की ऊपरी परत अपरदन करना। यह क्या होता है, यह अपरदन समतल खेतों में बहुत सूक्ष्म तरीके से होता है जिससे कृषक समझ भी नहीं पाता। मृदा की उर्वरा शक्ति धीरे धीरे खोने लगती है। यही कारण है कि इसे किसान की मौत कहते हैं। भाई फलक अपरदन या परत अपरदन को किसान की मौत की संज्ञा दी गई है, याद रखना, इसको बोलते हैं किसान की मौत। आगे बात करते हैं वायु अपरदन। Uttar Pradesh में वायु अपरदन सर्वाधिक ग्रीष्म काल में होता है। तो वायु अपरदन सबसे ज़्यादा कौन से काल में होता है, तो वो होता है आपका ग्रीष्म काल में। बाकी देखिए कुछ चीज़ें मैं स्किप करवा रहा हूँ क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको पढ़ना है तो सिलेक्शन के बाद आप जी भर के पढ़ना है इसको, सिलेक्शन आपका इतने से हो जाएगा। फसल चक्र क्या होती है, क्रॉप रोटेशंस। एक ही फसल को लगातार बोने से, अगर एक ही फसल कंटिन्यू एक ही भूमि पर बोई जाती है तो उसकी उर्वरता शक्ति क्या होती है, कम हो जाती है। तो उसकी जगह पर दूसरी कोई खेती उस पर करी जाती है, इसको बोलते हैं फसल चक्र। पट्टीदार कृषि वायु की दिशा में 90% के कोण पर बनाई जाती है। पट्टीदार कृषि 90 डिग्री के कोण पर, ये एंगल कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है, कि पट्टीदार कृषि क्या वायु की दिशा में कितने डिग्री के कोण पर बनाई जाती है, तो अब याद रखना 90 डिग्री। मृदा संरक्षण का विवेकपूर्ण उपयोग करना चाहिए। The world strategy for conservation of nature 1980 के अनुसार प्रतिवर्ष लगभग 3000 वर्ग किलोमीटर भूमि निर्माणात्मक कार्यों में प्रयोग कर ली जाती है। अतः मृदा संसाधन का संरक्षण पर्यावरण प्रबंधन का महत्वपूर्ण पक्ष है। अब देखिए इसके बाद में यहाँ पर अब स्टार्ट हुए हैं हमारे कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। 5 क्वेश्चंस है, बहुत ही कम क्वेश्चंस है और कौन कौन से एग्जाम में पूछे गए हैं ये आपके सामने दिया गया है। तो चलिए शुरू करें इसको। तैयार हैं आप सब लोग? 1 से लेकर 5 तक की काउंटिंग अपने पेज पर लिख लीजिए। अब जरा देखते हैं कि आपने कितना ध्यान से इस बुक को पढ़ा।
और मिट्टी से संबंधित ना एक डेडिकेटेड वीडियो अलग से बनाई गई थी इस चैनल पर, मुझे पता नहीं वो कहाँ रखी होगी मैंने, आप सर्च मारेंगे तो आपको मिल जाएगी। वैसे अभी हम देखते हैं फिलहाल पहले क्वेश्चन की तरफ कि Uttar Pradesh में ऊसर मृदा का विस्तार मिलियन हेक्टेयर है, 0.2, 0.7, 1.2 या फिर 2.4। तो इसका सही जवाब <laughs> हमको चूज करना है, तो इसका राइट आंसर है 1.2। Uttar Pradesh के भावर क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हमको चूज करना है। इसका राइट आंसर आप निकालिए अपना, ये है आपका कंकरीली पथरीली। क्वेश्चन नंबर थर्ड, प्रदेश में अवनलिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला कौन सा है? तो ये है आपका इटावा। क्वेश्चन नंबर 4, प्रदेश में वायु अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? तो इसका जो सही जवाब है वो है आपका पश्चिमी क्षेत्र। लाल मिट्टियां पाई जाती हैं कहाँ पर? तो ये मिट्टी पाई जाती है आपका मिर्जापुर और झांसी में। तो बच्चों आज के इस वीडियो में बस केवल इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो या फिर अगर आपको लगा हो कि मैंने बहुत चीज़ें स्किप कराई, अगर आप ज़्यादा पढ़ने पे विश्वास करते हैं, अगर आप ढेर पढ़ने पे विश्वास करते हैं, तो मैं बस केवल आपसे यही कहूँगा वीडियो को पॉज करिए, एक एक लाइन को पढ़ डालिए अच्छे से, नोट्स बनाने नोट्स बनाइए, बट मेरा मानना यह है कि कम पढ़िए और अच्छा पढ़िए, ठीक है। हमने इस बुक में केवल सिलेक्टेड कीवर्ड ही हमने निकाले, इसमें से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें लगी केवल उसको मैंने हाईलाइट करा है, और उम्मीद करता हूँ कि आपने भी इसको अपनी बुक में इसी तरह से हाईलाइट करा होगा। बुक नहीं है तो प्लीज़ इसको परचेज़ कर लीजिए, डिस्क्रिप्शंस में मैं इसका लिंक आपको दूंगा, या फिर आप इस बुक को मार्केट से जाके परचेज़ कर सकते हैं। और ये सभी क्वेश्चंस आपके यूपी के हर एक एग्जाम में काम आएंगे, UP TET, UP police, UPSI, UPPSC, जो भी एग्ज़ाम होते हैं। तो ये बुक आप प्लीज़ अपने आप पढ़ना चाहें अपने आप पढ़िए, लेकिन इस बुक को तरीके से ख़त्म करिए। इसी के साथ लेता हूँ आपसे अलविदा। Thanks for watching this video.